औद्योगिक इकाइयों में बढ़ रही कोरोना पॉजिटिव केसों की संख्या। गुरुग्राम मंडल आयुक्त अशोक सांगवान ने Rewari जिले में कोरोना वायरस की रोकथाम को लेकर जिला प्रशासनिक अधिकारियों के साथ और उद्यमियों के साथ बैठक की और कहा कि कंपनियों में तेजी से कोरोना वायरस के केस बढ़ रहे हैं, इसलिए कंपनी कर्मचारियों को जागरूक करें ताकि कोरोना वायरस की चेन को तोड़ा जा सके। उन्होंने स्वास्थ्य विभाग को कहा है कि रोजाना 1200 से 1500 सैंपल ले ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सैंपल लेकर टेस्ट के लिए भेजे जा सकें। आपको बता दें कि ज़िले में मंगलवार को उनसठ नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं, जबकि चौवन मरीज स्वस्थ होकर वापस अपने घर लौटे हैं। जिले में पॉजिटिव मरीजों का जो रिकवरी रेट है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन जिले में जिस तेज़ी से संक्रमित मरीज सामने आ रहे हैं उसने स्थानीय लोगों की और प्रशासनिक अधिकारियों की चिंता बढ़ा रखी है। जिले में अभी तक सत्रह हज़ार आठ सौ इकसठ सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से पंद्रह सौ सड़सठ मरीज अब तक कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जा चुके हैं, जिनमें ग्यारह सौ नागरिक स्वस्थ होकर वापस अपने घर लौट चुके हैं, जबकि आठ मरीज कोरोना वायरस के कारण अपनी जान गंवा चुके हैं। जिले में फिलहाल पॉजिटिव केसों की संख्या, पॉजिटिव एक्टिव केसों की संख्या चार सौ उनसठ है, जबकि पंद्रह हज़ार चार सौ पिचासी रिपोर्ट्स नेगेटिव आ चुकी है, जबकि शेष 809 सैंपल्स की रिपोर्ट आना भी बाकी है। जिले में जो एक्टिव केस हैं उनमें से 20 विभिन्न अस्पतालों में भर्ती है, बानवे जिला कोविड केयर सेंटर में एडमिट है, जबकि तीन सौ सैंतालीस मरीज होम आइसोलेट किए गए हैं। जिले में जो आज उनसठ नए पॉजिटिव केस कंफर्म हुए हैं, जिनमें से सैंतालीस Rewari शहर से हैं, तीन धारूहेड़ा से हैं और एक एक मरीज पैदयावास, नैचाना, करनावास, बावल, खलीलपुरी, गिंदोखर, किशनगढ़ बालावास, बीकानेर व बोड़िया कमालपुर से संबंधित है, जबकि ठीक होने वाले चौवन मरीजों में से उनतीस Rewari शहर से है और तेरह धारूहेड़ा से है, नौ बावल से, दो कापड़ीवास से और एक एक मरीज गुगोड़, सुंदरोज, रामपुरा, हुसैनपुर, मालाहेड़ा व सिधरावली से संबंधित है। इसके साथ ही आपको बता दें कि जिले में जो पॉजिटिव केस सामने आए हैं उनमें से दो सौ सैंतीस मरीज ऐसे हैं जो औद्योगिक इकाइयों में काम करते हैं, यानी किसी न किसी कंपनी के कर्मचारी है। आज गुरुग्राम मंडल के आयुक्त ने बैठक के दौरान कंपनियों में बढ़ रहे पॉजिटिव केसों की रोकथाम के लिए ज़्यादा फोकस किया और कहा कि कंपनियों में जिस तेज़ी से जो पॉजिटिव केसों की संख्या बढ़ रही है उसकी रोकथाम के लिए आवश्यक कदम उठाए ताकि संक्रमण की चेन को तोड़ा जा सके। आयुक्त अशोक सांगवान ने उद्योगपतियों से कहा है कि कंपनियों में काम करने वाले काफ़ी कर्मचारी ऐसे हैं जो एक ही प्लाट में बने अनेकों कमरों में एक ही साथ रहते हैं और एक ही बाथरूम शेयर करते हैं। ऐसे में प्लाट में रह रहे कर्मचारियों की पहचान करे और उनकी सूचना जिला प्रशासन को दे ताकि उनके सैंपल्स लिए जा सके। उन्होंने कहा कि एक कर्मचारी अगर पॉजिटिव पाया जाता है तो पूरे कंपनी के कर्मचारियों को पॉजिटिव कर सकता है और उद्योग को बंद करना पड़ेगा। ऐसे में जरूरी है कि कर्मचारियों को टेस्ट के लिए जागरूक करे।